नमस्कार मैं हूँ मंग और आपका स्वागत करता हूँ ND TV स्पोर्ट्स में आज मैं बात करने जा रहा हूँ एक ऐसे स्पोर्ट की जो इंडिया में पहली बार होने जा रहा है शायद कुछ लोग मेरे इस लाइन से समझ भी गए होंगे कि मैं किस स्पोर्ट की बात करने जा रहा हूँ इंडिया में पहली बार बाइक रेसिंग का सबसे बड़ा इंटरनाशनल इवन्ट मोटो जीपी नौइडा के बुध इंटरनाशनल सर्किट पे होने जा रहा है यह वही सर्किट है जहां कार रेसिंग का सबसे बड़ा इवन्ट फॉर्मूला वन 2011 से 2013 तक हुआ था बड़ यू टू सम रीजन्स कंटिनू नहीं हो पाया अब मोटो जीपी की हाइप कंट्री में बहुत क्रियेट हो गई बड़ स्टिल जादा तर लोग उसके बारे में तो जानते ही नहीं है लेकिन आप चिंता ना करें इस इवन्ट का पूरा फॉर्माट मैं आपको समझाऊंगा सो लेट्स बिगिन मोटो जीपी का मतलब है ग्राउंड प्री मोटर साइकल रेसिंग इसके पूरे सीजन में 21 रेसिस होती है मोटो जीपी की एक रेस 100 से 130 किलो मिटर की होती है जो अराउंड 45 मिनट तक चलती है अगर इसके स्टैंडर लैप्स की बात करी जाए तो वो 20 से 30 लैप्स के बीच होते हैं जो डिपेंड करता है ट्रैक के डिस्टेंस पे नौईडा के बुद इंटरनाशनल सर्किट की लेंद 5 किलो मिटर की है और इस रेस में 24 लैप्स होंगे जिसका डिस्टेंस अप्रॉक्सीमेटली 118 किलो मिटर का होगा अब जान लेते हैं मोटो जीपी में कितनी टीम्स और राइडर्स इन्वाल्ड है मोटो जीपी में 11 टीम्स इन्वाल्ड है जिसमें हर टीम में 2 राइडर्स है Moto GP में भी F1 की तरह दो Championship होती है Rider Championship और Constructors Championship Championship में जो टीम और Rider आखिर में सबसे ज़्यादा पॉइंट स्कोर करता है वो Champion बन जाता है Now let's move on to the most important part, the race weekend Race weekend तीन दिन चलता है, Friday, Saturday और Sunday Friday को दो practice session होते हैं पहला 45 मिनट का और दूसरा 60 मिनट का वही Saturday की भी शुरुवात 30 मिनट के practice से ही होती है और उसके बाद qualifying session होता है जो दो भागों में divided होता है Q1 और Q2 ये दोनों ही session 15-15 मिनट इच के होते हैं qualifying के बाद fans को sprint race देखने के लिए मिलती है जो कि Sunday की main race से आधे laps और distance की है Sunday को race से कुछ गंटे पहले एक 10 मिनट का warm up session होता है और फिर होती है main race race के end में top 15 riders को मिलते हैं points और वो कुछ इस तरह होते है पहले स्थान पे आने वाले को 25, दूसरे को 20, और तीसरे को 16 and so on इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो like, subscribe और share करना ना भूले और हमको comment box में जरूर बताइए कि आप और कौन से sport पे कोई explainer वीडियो चाहते हैं आपको ये वीडियो ना भू अजया वीडियो पाले को अबसे स्थान को 20, वीडियो चाहते हैं